दोस्तो आज के वीडियो में हम आप लोग को बताने वाले हैं अगर हम मंदिर के लिए दो होरन का सेट अप ले तो उसमें हमें कितना खर चायेगा और हम किस कंपनी का ये सोंट सेट अप ले तो चलिए वीडियो में बने रहे और आगे हम सारी डिटेल आपको देने वाले हैं ले दोस्तों में लगाने के लिए किलेंगे हुजा इंडिया का प्रोडेक्ट क्योंकि ये है दोस्तों हॉरन सिसमें दो इसके बाद जो हम जबद पढ़ने वाले हैं इसके साथ यह है हमारा प्लेन यूनिट यह प्लेन यूनिट है आपको जितना पिस लॉड़ी स्पीकर चाहिए आपको इतना पिस यह यूनिट भी आपको लेना होगा गरेंज टॉस्तो यह होजा कंपनी का डीपि ये 570 एमपली फैर इसका उप्योग आप तीन बजाने में घर आप अप्टीन प्लेन बजा रहे हैं तो आप इसका इसका इसके माल कर सकते हैं इसमें आपको तीन मायक भी लग जाएगा इसके बाद को डारेक्ट ज्याह यूस्व कनेक्टर है आप USB में संग गाना बजा के इससे प्ले कर सकते हैं और ये बैक्टिक पे भी आपको चलने वाल है ये बार अबाव भूल्ट बैक्टिक से अप्रेट हो जाएगा और ये बहुत ही अच्छा क्वालिटी का एंपलीफार है ये है अहुजा कंपनी का 59 XLR मैक जो की क इसके बाद जो दोस्तों आपको जड़ात पढ़ने वाले हैं मैक के लिए एक्टेंट का तो आपको 500 से लेकर आप जितने बजट का ले सकते हैं इसका जो स्टार्टिंग प्रैस है 200-300 रुप्या का है तो आपको 300 रुप्या तक में अच्छा क्वालिटी का मैक का एस्टें आपको यह 12 इंची में अहुजा कंपनी का इसका प्रैस आपको लगों 9000 रुप्या मिल जएगा इसमें सिंगल 12 इंची का स्पीकर लगा हुआ है और इसको जो बजाने के लिए आपको अंप्लीफार की जरुत परने वाले है वह है अहुजा कंपनी का 100 वाट अंप्लीफार जिसका मार्केट प्रैस लगों 9000 रुप्या के असपास है तो दोस्तों अब मैं सारे प्रोडेक्ट का आपको प्रैस बता रहा हूं जो कि मार्केट में भी प्रैस है होरन अगर आप लेते हैं तो लगों 1700 रुप्या में आपको और यूनिट मिलाकर पढ़ जाएगा उसके को आपके साथ बोक्स भी लेना चाहते हैं तो बाक्स का प्रैस है या हुजा कमपनी का बॉस्त सिंगल पा रहा है इसे दो लेने में आपको 9000 रुप्या के आसपास पर जाएगा और एम्प्लीफायर का प्रैस के आपको 9000 रुप्या पर जाएगा